Hello everyone, welcome to jobkar. आज के वीडियो में विटामिन से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। ये क्वेश्चंस आपको आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बहुत हेल्प करेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन क्या है? आपके ऑप्शंस हैं पोषक तत्व, सूक्ष्म पोषक तत्व, खनिज लवण या उपरोक्त में से कोई नहीं। विटामिन एक प्रकार के सूक्ष्म पोषक तत्व हैं, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सूक्ष्म पोषक तत्व। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? आपके ऑप्शंस हैं फंक, इजिकमान, लूनिन या हॉपकिंस। यहाँ पर फंक के द्वारा विटामिन शब्द का प्रयोग पहली बार किया गया था, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए फंक। अब यहाँ पर ऑप्शन बी की बात करें इजिकमान, तो इनके द्वारा विटामिन से होने वाला पहला रोग बेरी बेरी खोजा गया था। लूनिन के द्वारा विटामिन की खोज की गई थी, या कह सकते हैं कि डिस्कवरी ऑफ विटामिन लूनिन के द्वारा की गई थी। इसके बाद हॉपकिंस और फंक इन दोनों ने मिलकर विटामिन थ्योरी दी थी। तो ये चारों आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं, आप इन चारों को याद रखेंगे। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन से संबंधित निम्न कथनों में से कौन सा कथन सही है? आपके ऑप्शंस हैं, विटामिन का संश्लेषण मानव शरीर की कोशिकाओं द्वारा होता है। ऑप्शन बी है आपका, विटामिन का संश्लेषण मानव शरीर की कोशिकाओं द्वारा नहीं होता है। ऑप्शन सी है आपका, मानव शरीर को विटामिन की प्राप्ति विटामिन युक्त खाद्य पदार्थों के सेवन से होती है। या ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। मानव शरीर को विटामिन की प्राप्ति विटामिन से युक्त खाद्य पदार्थों के सेवन से होती है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? आपके ऑप्शंस हैं रेटिनॉल, एस्कॉर्बिक एसिड, कैल्सीफेरॉल या टेकोफेरॉल। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option B ascorbic acid. Vitamin A का रासायनिक नाम रेटिनॉल है। इसके बाद कैल्सीफेरॉल विटामिन डी का रासायनिक नाम है और टेकोफेरॉल विटामिन ई का रासायनिक नाम है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? आपके ऑप्शंस हैं मांस, दूध, आंवला या गाजर। सबसे ज़्यादा प्रचुर मात्रा में विटामिन सी आंवला में पाया जाता है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत आंवला है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन डी का सर्वोत्तम स्रोत क्या होता है? आपके ऑप्शंस हैं अंडा, दूध, सूर्य का प्रकाश या हरी सब्जियां। विटामिन डी का सबसे अच्छा स्रोत सूर्य का प्रकाश है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सूर्य का प्रकाश। और विटामिन डी को सनशाइन विटामिन भी कहा जाता है। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, मछलियों के यकृत तेल में किस विटामिन की बहुलता होती है? आपके ऑप्शंस हैं vitamin A, vitamin B, vitamin C या विटामिन ई। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए विटामिन ए। मछलियों के यकृत तेल में विटामिन ए की बहुलता होती है, इसको कॉड लीवर ऑयल भी कहा जाता है। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा विटामिन गर्म करने पर नष्ट हो जाता है? आपके ऑप्शंस हैं vitamin A, vitamin B, vitamin C या विटामिन डी। विटामिन सी को गर्म करने पर यह विटामिन नष्ट हो जाता है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी विटामिन सी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? आपके ऑप्शंस हैं एनीमिया, तपेदिक, स्कर्वी या रिकेट्स। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा विटामिन डी की कमी से बच्चों में रिकेट्स नामक बीमारी हो जाती है और बुजुर्गों में और जो प्रेग्नेंट लेडीज होती हैं उनमें ऑस्टियोमलेशिया नामक बीमारी हो जाती है। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विटामिन हड्डियों को मजबूती प्रदान करने में सहायक है? आपके ऑप्शंस हैं vitamin E, vitamin K, vitamin B या विटामिन डी। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा विटामिन डी हड्डियों को मजबूती प्रदान करने में सबसे सहायक विटामिन है। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? आपके ऑप्शंस हैं vitamin C, vitamin K, vitamin E या विटामिन डी। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा छिली हुई सब्जियों को धोने से विटामिन सी निकल जाता है। इसके अलावा विटामिन बी भी छिली हुई सब्जियों को धोने से निकल जाता है, क्योंकि विटामिन बी और विटामिन सी दोनों जल में घुलनशील विटामिन हैं, इसलिए सब्जियों को पानी से जब धोते हैं तब ये दोनों विटामिन सब्जियों में से निकल जाते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा विटामिन प्रतिरक्षा प्रदान करता है? आपके ऑप्शंस हैं vitamin C, vitamin K, vitamin B या विटामिन ए। तो यहाँ पर विटामिन ए प्रतिरक्षा प्रदान करता है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी विटामिन ए।
विटामिन ए को एंटी इन्फेक्शन विटामिन या संक्रमण रोधी विटामिन भी कहा जाता है। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित विटामिन में से किसमें कोबाल्ट होता है? आपके ऑप्शंस हैं vitamin K, vitamin B one two, vitamin B या विटामिन ए। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा विटामिन बी ट्वेल्व में या विटामिन बी वन टू में कोबाल्ट पाया जाता है और इसका रासायनिक नाम साइनोकोबालामिन है। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में विटामिन ए कहाँ भंडारित होता है? आपके ऑप्शंस हैं किडनी, आमाशय, यकृत या हृदय। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा मानव के शरीर में विटामिन ए का संग्रहण यकृत में होता है या इसको लीवर भी कह सकते हैं। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करने वाला विटामिन कौन सा है? आपके ऑप्शंस हैं vitamin A, vitamin K, vitamin B या विटामिन डी। मैंने अभी आपको बताया था कि anti infection vitamin vitamin A को कहा जाता है, तो संक्रमण को रोकने में विटामिन ए हेल्प करता है। आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए विटामिन ए। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा विटामिन हमारे शरीर में सबसे अधिक तीव्रता से बनता है? आपके ऑप्शंस हैं vitamin A, vitamin K, vitamin B या विटामिन डी। तो यहाँ पर विटामिन डी हमारे शरीर में सबसे ज़्यादा तीव्रता से बनने वाला विटामिन है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील होता है? आपके ऑप्शंस हैं vitamin B, vitamin C, vitamin D या विटामिन बी और सी दोनों। मैंने अभी आपको बताया था कि विटामिन बी और विटामिन सी दोनों ऐसे विटामिन हैं जो जल में घुलनशील होते हैं। इसके अलावा vitamin K, vitamin E, vitamin D और विटामिन ए, ये चारों विटामिन वसा में घुलनशील विटामिन हैं। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस विटामिन को विटामिन एच कहा जाता है? आपके ऑप्शंस हैं vitamin B three, vitamin B six, vitamin B seven या विटामिन बी ट्वेल्व। तो यहाँ पर विटामिन बी सेवन को विटामिन एच भी कहा जाता है और ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम बायोटीन होता है, तो आप इसका रासायनिक नाम भी याद रखेंगे। विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम नियासिन है और इसकी कमी से होने वाला रोग पेलाग्रा है। इसके बाद विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम पायरिडॉक्सिन है और विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम साइनोकोबालामिन है। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस विटामिन को एंटी स्टेराइल फैक्टर के रूप में जाना जाता है? आपके ऑप्शंस हैं vitamin B three, vitamin B six, vitamin B seven या विटामिन बी टू। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा विटामिन बी टू को एंटी स्टेराइल फैक्टर के रूप में जाना जाता है। विटामिन बी टू का रासायनिक नाम होता है राइबोफ्लेविन। ये आपका लास्ट क्वेश्चन था। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा।
अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और jobkar को सब्सक्राइब करें। Thank you.